Friends, Welcome to SAP Journey once again, आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से SAP Journey में स्वागत है, तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी इस वीडियो को, यह जो हमारी वीडियो रहेगी, स्टोलेशन से रहेगी, और लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा कि, जैसे ही हमने डिवीडी सिस्टम को बूट करने के लिए यूज की, तो सिस्टम ने डिवीडी से बूट नहीं उठाया, विकॉस जो हमारी डिवीडी थी, वो काफी पुरानी थी, तो उसका जो नहीं डिशन से प्रेंट लिए, और पंडाइव के अंदर हमने क्या किया, बूटेवल पैंडाइव बनाकर इसके अंदर विंडो सर्वर हमने डाली हुई है, और आज हम इस बूटेवल पैंडाइव से हम बूट करवाने जा रहे हैं सिस्टम को, तो चलिए स्टार्ट करते लगा के system को reboot करता हूँ आपको शर्दिक नहीं पारी होगी ओके start करते हैं हमारे वीडियो को इस pen drive से boot करते हैं सेम pen drive है जो last time हमने use की थी bootable window बनाने के लिए 16GB तो इस pen drive को आज हम use करेंगे विंडो सर्वर इंस्टॉल करेंगे इस system के अंदर और चेक करते हैं कि यह जो pen drive bootable हमने बनाई है यह वर्क करती है यह नहीं करती जो भी प्रोब्लम्स रहेंगी SAP installation के time तो वो आपको मेरी वीडियो के अंदर देखने को मिलेंगी कोई भी ऐसा पार्ट नहीं रहेगा जो हम skip करेंगे जो भी प्रोब्लम्स आएंगी आप यहाँ पर देख सकते हैं तो अभी चलिए स्टार्ट करते हैं मैं इस pen drive को system में लगा लिता हूँ पर देख सकते हैं और इसको मैं क्लोज करता हूँ then system को मैं क्या कर रहा हूं रिस्टार्ट कर रहा हूँ पर देख सकते हैं पर देख सकते हैं पर देख सकते हैं कि अब इस सिस्टम को स्टार्ट करते हैं शेट डाउन हुआ था एक्चली रिस्टार्ट नहीं हो पाया तो अभी देखते हैं कि हमारी pen drive जो है वह बूट उठाती है हमारा system जो है pen drive से बूट उठा लेता है नहीं उठाता लास्ट टाइम डीवीडी ने वर्क नहीं किया तो यहां पर pen drive ने बूट उठा लिया है उपर आप देखिए multi boot USB और अगर आपको यहां पर दिख रहा हूं मैं flash on करता हूं अभी आप देख पारें वर्षद विंडों इंस्टोलर अगर आपको दिख रहा है यहां पर second point पर यह विंडों इंस्टोलर फ्लेश ओफ करने के बाद तुम बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है ओके विंडों इंस्टोलर पर जाते हैं जो यहां पर देखेंगे कि आप service pack 2 है यहां पर first option first stage मैं इसको select करता हूं और देन हम system को बूट करते हैं इस विंडों से अब यह जो भी process रहने वाली है वो आपके सामने है कोशिश करूँगा कि आपके लिए SD और FI से भी अभी वीडियो डालूं SD के अंदर हम item category discuss करेंगे और FI से related जो भी discount की condition थी उनके बारे में discuss करेंगे अभी system ने हमारा बूट उठाया है setup इस टार्टिंग विंडों अभी देखिए यहां पर window का जो setup है वो start करने के लिए system यहां पर हमसे पर्मिशन मांग रहा है first point पर नीचे देखिए enter to continue मैं enter करता हूं continue के लिए देन agree to F8 अगर हम प्रेस करेंगे तो agree के लिए हमको F8 प्रेस करना है यहां पर देखिए जिस partition के अंदर हमारी जो old जो window install है वो partition system यहां पर आपको show कर रहा है अगर आप चाते हैं delete partition तो आप D दबा सकते हैं हम D दबा के delete partition करते हैं then continue enter करते हैं मैं यहां पर वीडियो को pause कर रहा हूं because यह में भी थोड़ा time ले जिससे वीडियो हमारी काफी लंबी हो जाएगी चलो मैं इसको या तो continue रखता हूं actually continue रखने पर क्या हो रहा है कि system को कोई moments detect नहीं हो रही है जिस वर जैसे वीडियो जो ग्राफी है वो बंद हो जा रही है को automatically जो mobile है वो वीडियो को बंद कर रहा है तो चलिए मैं pause ही कर देता हूं काफी time लगने वाला है इसमें कि हमारा 73 परसेंट जो सेट अप है विंडो का वो कोपी हो गया है आप तो रिमाइंडिंग सेट अप देखते हैं कितना टाइम लगता है इसको विंडो इस्टॉल होने में आप चाहें तो आप क्या कर सकते हैं आप पहले hardisk के partition कर सकते हैं मैन्वली और फिर आप particular partition पर window install कर सकते हैं वो भी हम discuss करेंगी कि वो कैसे हम कर सकते हैं अगर आपके system में window 7 install है तो आप मैन्वली जाकर उसके पहले partition कर सकते हैं किस partition को कितनी value रखनी है तो वो भी आप already उसके अंदर create कर सकते हैं विंडो इस्टॉलेशन से पहले तो setup जो है हमारा और 90% कोपी हो चुका है और मैं आपको बता दूँ कि जो विंडो सर्वर 2003 है उसकी अगर आपको आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं जो विंडो सर्वर 2003 सर्विस पैक 2 सर्विस पैक 1 कोई भी जो आपको सर्विस पैक की फाइल चाहिए तो अगर आप गूगल पर लिखेंगे कि डाउनलोड विंडो 2000 सर्वर सर्विस पैक 2 तो सिस्टम आपको वहां पर शो करेगा और वहां से आप उस लिंक से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं विंडो 2003 और देन आप पैंड्राइब जो है वो सॉफ्ट्वेर के तुरू बूटेवल बना सकते हैं तो यहां पर नीचे देखिए मैं इसको कैमरे को नीचे करता हूं सेविंग कॉन्फिग्रेशन पीस वेट वाइज सेट अप इन स्लाइजिंग अब भी हमारा सिस्टम क्या है रीबूट होगा सेट अप का जो पोर्शन था वो हमारा कम्प्लीट हो गया है तो अभी सिस्टम रीबूट होगा अभी देखते हैं क्या रहता है अब जो था वो वर्क नहीं किया मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे जो जो प्रोब्लम हम फेस करेंगे तो जैसे ही मैंने पेंडराइब को निकाला यहां पर सिस्टम क्या बोल रहा है कि जो विंडो की कोई फाइल है वो मिस्सिंग बता रहा है जो हमने बूटेबल पे प्रोब्लम है तो हम पेंडराइब के अंदर दूसरा सेट अप रन करके फिर चेक करते हैं कि जो हमारा विंडो सर्वर 2003 है वो वर्क करती है या नहीं तो चलिए बूटेबल बनाते हैं मैं वीडियो को यहीं खतम करता हूँ और नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कि वर्क करती है या पेंडराइव या नहीं